नमस्कार, D FOCUS में आपका स्वागत है। मैं हूं हिमांशु। आज एक ऐसे शख्सियत से आपको रूबरू कराने जा रहा हूं जिसने कम समय में Bokaro स्टील सिटी में राजनीति में हर उस मुकाम को हासिल किया है जिस मुकाम को हासिल करने के लिए हर एक राजनीति करने वाला व्यक्ति ललायित रहता है। हम उस शख्स से आज आपको रूबरू कराने जा रहे हैं जिसने सबसे पहले मुखिया का चुनाव जीतकर Bokaro स्टील सिटी में अपनी एक अलग पहचान बनाई। मुखिया का चुनाव जीतने के बाद तुरंत किसी पार्टी का जिला अध्यक्ष बनकर लोगों को चौंका कर रख दिया। उसके ठीक थोड़ी दिन के बाद जिला परिषद सदस्य बने और जिला परिषद सदस्य के बाद वो जिला परिषद उपाध्यक्ष बने। ठीक समझ रहे हैं आप, हम बात झारखंड मुक्ति मोर्चा के जिला अध्यक्ष हीरालाल मांझी की करने जा रहे हैं, जो मुखिया, जिला अध्यक्ष, जिला परिषद, अब इसके बाद क्या बनेंगे खुद इनसे जानने के लिए हमारे साथ इस समय हीरालाल मांझी जी हैं। सर, स्वागत है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद हिमांशु जी।
कुछ भी बात करने से पहले ये जरूर जानना चाहूंगा, साल अब अंतिम करवट लेने जा रहा है और हम नए साल में जरूर प्रवेश करने जा रहे हैं। कई सारी नई बातें करूंगा और कई सारी नई बातें दर्शकों को भी बताना चाहूंगा। मुखिया का सफर आपने तय किया, जिला परिषद का सफर आपने तय किया, उपाध्यक्ष का आपने सफर तय किया, जिला अध्यक्ष में दो दो टाइम आप रहे झारखंड मुक्ति मोर्चा में, अभी कार्यवाहक जिला अध्यक्ष के रूप में भी आप काम कर रहे हैं। जनता जानना चाहती है कि इसके बाद क्या करेंगे हीरालाल मांझी और कौन सा सफर नया तय करने जा रहे हैं।
देखिए हिमांशु जी, हम लोग जनप्रतिनिधि हैं और जनप्रतिनिधि का दायित्व ही होता है जनता जो काम सौंपे उसका निर्वहन करना। हमने अब देखे पिछला 26 अगस्त को विस्थापितों का एक जनाक्रोश महारैली किए, जो विस्थापितों के लिए बहुत ही ज़रूरी था। आज तक विस्थापितों को हक और अधिकार की जहां तक बात हो रही, जब से Bokaro स्टील प्लांट बना है तब से अभी तक विस्थापित आंदोलनरत है और हम लोगों ने भी शुरुआत किया है। जिस तरह से बी एस एल किया है, निश्चित तौर से ये बी एस एल मैनेजमेंट लोगों को बरगलाने की काम कर रही है। हमने जिस तरह आंदोलन किया और आंदोलन के बाद एक वार्ता में उन्होंने बुलाया भी था, लेकिन अभी तक उसका कोई पहल ना होना ये बड़ा दुख दुखद बात है। इसलिए हमने पार्टी सुप्रीमो को भी इस बात से अवगत कराया है, माननीय मुख्यमंत्री को भी अवगत कराया है। निश्चित तौर से अब हमारा पार्टी का महाधिवेशन भी होने वाला है।
अच्छा हीरा जी, हम लोग जानना चाहेंगे कि जितने भी जिला अध्यक्ष बना करते हैं या जो भी विस्थापित का आंदोलन लड़ने के लिए नेता इस Bokaro शहर में आते हैं, उनका सॉफ्ट टारगेट बीएसएल प्लांट हुआ करता है। लेकिन आप Bokaro जिले के पहले जिला अध्यक्ष हुए जिन्होंने पूरे Bokaro जिले के विस्थापितों को सूत्र में बांधने का काम किया। पहले बीएसएल में आपने जन आक्रोश रैली बुलाया, अब फिर से आप अमलों में करने जा रहे हैं 28 तारीख को बड़ा सभा। तो प्लान क्या है आपका? पूरे जिले के विस्थापितों को एक करना है कि प्लान समझ नहीं पा रहे हैं लोग, इसलिए मैं बार बार पूछना चाह रहा हूं कि अगला टारगेट क्या है हीरालाल मांझी का?
जी, ऐसा कोई टारगेट नहीं है। मैंने आपको बताया कि हम जनप्रतिनिधि हैं और जनता की जो भी बातें आती है, जो समस्या आता है, उसको हम लोग समस्या का समाधान के लिए आगे बढ़ते हैं। उसी तरह विस्थापितों की समस्या कई सालों से, मैं आपको बता दूं, मैं Bokaro जिला का पार्टी का जिला अध्यक्ष हूं, इसलिए मेरे पास सभी जगह के विस्थापित आते हैं। हम एक आगाज किए जरूर थे Bokaro स्टील प्लांट के विरोध में और लोगों ने समर्थन भी किया और उस समर्थन को देखते हुए सारे लोगों के सारे जगहों से विस्थापित हमारे पास आ रहे हैं, जो चाहे वो सीसीएल हो या डीवीसी हो, आ, उनका अभी भी समस्या ज्यों का त्यों है। इसलिए हमने ये निर्णय लिया है कि अब मैनेजमेंट के खिलाफ जो है आर पार की लड़ाई होगी, वो चाहे बीएसएल स्टील प्लांट के प्रबंधक हो या सीसीएल के प्रबंधक हो, सारे लोगों से जो
कहा जाता है कि बेरमो में चाचा भतीजा, बड़े भाई छोटे भाई का राज चल रहा है, उस राज में आप घुस गए हैं और उस राज में सेंधमारी करने की तैयारी कर रहे हैं। कभी भी झारखंड मुक्ति मोर्चा खुलकर बेरमो में कभी कोई कार्यक्रम नहीं किया करती थी, लेकिन आप लगातार बेरमो में हमलावर हैं। इससे पहले भी आपने विस्थापित का आंदोलन किया, कई नेताओं को अपने साथ जोड़ा, फिर आपने अमलों को अमलों में अभी बुलाया है एक रैली। तो क्या मायने क्या है और कैसा रिजल्ट आपको मिल रहा है? जब Bokaro से आप आंदोलन करके गए तो बेरमो के लोगों का क्या रुझान मिला और मकसद क्या है?
देखिए हिमांशु जी, ऐसा है, आपने जैसे अभी कहा चाचा भतीजा का जो परंपरा चलते आ रहा है, लोग देखते हैं अलग अलग उन लोग का दल जरूर है, लेकिन जिस तरह से बातें वहाँ से आती है, निश्चित तौर से ये चाचा भतीजा के चक्कर में वहाँ की जनता को जो अधिकार मिलना चाहिए वो नहीं मिल पा रहा है। और झारखंड मुक्ति मोर्चा का लड़ाई हमेशा से ही शोषित दलित पिछड़े वर्गों के लिए रहा है, विस्थापितों के लिए लड़ा रहा है और उसी लड़ाई को हम लोग आगे ले जाने का काम कर रहे हैं। और उसी का जो एक आने वाला 28 नवंबर को जो विस्थापित के लिए हम लोग महारैली जो आयोजन किया गया है, उस अधिकार को दिलाने के लिए हम लोग ये काम करेंगे।
एक चीज और देखा जाता है कि हीरालाल मांझी जब जब कोई आंदोलन बुलाते हैं तमाम सोए विस्थापित नेता भी जाग जाते हैं। Bokaro में तो आपने विस्थापित नेताओं को जगा दिया, क्या बेरमो में भी इस तरह की हलचलें शुरू हुई है?
देखिए, मैं विस्थापित नेताओं की तो बात नहीं कह सकता, उनका क्या अपना किस तरह से उन लोग विस्थापितों की लड़ाई लड़ते हैं। लेकिन पार्टी ने हमें निर्देशित किया है, निश्चित तौर से झारखंड मुक्ति मोर्चा पहली बार इस तरह का जनाक्रोश तौर पर विस्थापितों की लड़ाई लड़ने जा रही है और हमको पूर्ण विश्वास है कि Bokaro स्टील प्लांट का विस्थापित हो या सीसीएल के विस्थापित है, ये विस्थापितों का अधिकार अब झारखंड मुक्ति मोर्चा दिलवाएगा, ये पूर्ण विश्वास है हमें। और
अच्छा सर, अमूमन देखा जाता है कि जब भी मजमा लगता है, दस हज़ार, पाँच हज़ार लोगों का जब भी मजमा लगाया जाता है और किसी बैनर के तरह मजमा लगाया जाता है तो वहाँ किसी न किसी विधायक, किसी न किसी मुख्य अतिथि को बुलाया जाता है, उनका आकर्षण का केंद्र रहता है कि ये नेता पहुँच रहा है। लेकिन पार्टी बार बार हीरालाल मांझी को ही क्यों प्रोजेक्ट कर रही है और बार बार किसी अतिथि को ना बुलाकर हीरालाल मांझी को प्रोजेक्ट करना, ये समझ नहीं पा रही है लोग।
देखिए, ऐसा है आ, हमारा झारखंड मुक्ति मोर्चा में हम लोग के परम आदरणीय दिसम गुरु शिबू सोरेन ही नेता हैं। बाकी सारे लोग, चाहे विधायक हो, सांसद हो, मंत्री हो, सारे लोग कहीं ना कहीं उनके कार्यकर्ता हैं और उसी कार्यकर्ताओं में से मैं भी एक उनका कार्यकर्ता हूं और जो वहां से आदेश होता है उसको काम करने का हम प्रयास करते हैं।
अच्छा, बीएसएल में आपने जब आंदोलन किया, मैंने उस दिन भी आपको रात में पूछा था कि क्या लॉलीपॉप से ही मान जाएंगे, तो लॉलीपॉप कितना दिन और चलेगा? कहीं बेरमो में भी तो लॉलीपॉप लेके नहीं मान जाएंगे।
देखिए <clears throat> Himanshu जी, मैं आपको उस दिन भी बताया था, आज भी बता रहा हूं कि हीरालाल मांझी कोई लॉलीपॉप खाने वाला और ना खिलाने वाला आदमी है। हीरालाल मांझी झारखंड मुक्ति मोर्चा का एक सच्चा सिपाही है और गुरुजी का आदेश है कि अब कोई चीज़ के लिए लड़ो तो उसको छोड़ो नहीं। और जब तक बीएसएल प्रबंधन जो विस्थापितों का जो मुद्दा है, जो विषय है, उसको नहीं जब तक पूरा करता है तब तक झारखंड मुक्ति मोर्चा आंदोलन करते रहेगा। वार्ता हुई थी, उन्होंने समय मांगा था और हमको लगता है निश्चित तौर से वो कहीं ना कहीं टाल मटोल करने का नजरिया अपना रहा है। अब झारखंड मुक्ति मोर्चा आगे निर्णय लेगी कि उसको हम लोग किस तरह से आंदोलन करके घेरने का काम करेंगे।
अच्छा, क्या प्रमुख मुद्दा क्या रहेगा? जब स्टेज पे हीरालाल मांझी जाएंगे तो किन प्रमुख मुद्दा की बात करेंगे स्टेज से और जनता को क्या बताएंगे?
विस्थापितों का प्रमुख मुद्दा तो हिमांशु जी आप बीएसएल में भी देखे थे कि हमारी जो जमीन हमने आपको दिया है जिस काम के लिए, उसके बदले हमारे जो अधूरी मुआवजा है उसको पूर्ण रूप दीजिए और जो नौकरी अभी तक आपने नहीं दिया है उसको भले उसको पूर्ण कीजिए, अन्यथा हमारी जो खाली पड़ी जमीन है उसको हमको रहने दीजिए ताकि विस्थापित उस जमीन का अपना तरीका से उपयोग करें और उसका अपना काम कर सके उस पर।
अच्छा सर, अंत में एक प्रश्न पूछूँगा केवल, आप जिला परिषद के सदस्य भी रहे हैं, आपके लोगों का काफ़ी अपेक्षा भी रहा है, अपेक्षा भी आपसे रहा है, तो इस बार जो जिला परिषद का चुनाव होने जा रहा है, हीरालाल मांझी क्या उधर चुनाव लड़ेंगे?
देखिए, जनता ने हमें हमेशा सेवा करने का मौका दिया है, मुखिया से लेकर जिला परिषद तक।
नहीं, अब वहाँ महिला सीट हो गया, तो क्या आपके घर से कोई लड़ेगा चुनाव?
नहीं, ऐसा नहीं है कि चुनाव लड़ के ही जनता का सेवा किया जा सकता है, ऐसा कोई बात नहीं है। और हमारे यहाँ से किसी तरह का कोई चुनाव लड़ने का ऐसा कोई उद्देश्य नहीं है। हमें सिर्फ जनता का सेवा करना है। जनता ने हमें चुनकर भेजा था। इस बार मैं
पार्टी अगर चौथी पारी खेलने के लिए बोलेगी तो खेलेंगे?
पार्टी का जो भी आदेश होगा उसको निर्वहन करने के लिए मैं हमेशा तत्पर हूँ हिमांशु जी।
तो सुना आपने, ये हीरालाल मांझी हैं जो मुकद्दर के सिकंदर भी हैं, क्योंकि जब भी पार्टी ने इन्हें मौका दिया है उस काम को ये बखूबी निभाएँगे। लेकिन हीरालाल मांझी चौथी पारी खेलने के लिए पूरी तरह तैयार हैं। हीरालाल मांझी के मुस्कान को देखकर आप समझ जाएँ कि हीरालाल मांझी इस बार बलिदान देने जा रहे हैं, अपने क्षेत्र से जिला परिषद का चुनाव नहीं लड़ेंगे और अब हीरालाल मांझी चौथी पारी खेलेंगे। जो समझदार हैं वो समझ गए होंगे मेरे इशारे को, वक्त का इंतजार करें, हीरालाल मांझी जरूर बताएँगे कि चौथी पारी में वो कौन सा खेल खेलेंगे। और हीरालाल मांझी जब भी कोई खेल खेलते हैं तो उसमें जीतते जरूर हैं, ये मैं नहीं कह रहा, ये वक्त बताता है कि हीरालाल मांझी लगातार जीतते ही आ रहे हैं। एक मुद्दा और है जो हीरालाल मांझी ने अपने इंटरव्यू के दौरान कहा है, इशारे इशारों में कहा है, आप समझ जाएँ कि चाचा भतीजे पे उन्होंने जो कटाक्ष किया है, चाचा भी समझ रहे हैं और भतीजे भी समझ जाएँ कि हीरालाल मांझी मैदान में उतर चुके हैं और चौथी पारी में चाचा भतीजा से भी मुलाकात करेंगे।